Hello, Assalamualaikum, you are watching B-Sports Presents Mood Swings और आज के एपरिसोड पे हम आपको कुछ special moments relive करवाने बाले हैं पाकिस्तानी फैन है, अगर आप पाकिस्तान क्रिकेट के फैन है तो यह वो moments हैं जो आइधिक हम पूरी लाइफ चरिश करेंगे And what are we talking about? We are talking about Champions Trophy का final जो 2017 में पाकिस्तान ने इंडिया को हराया और यह कोई ऐसा मौका था कि मैच करोने से पहले फेवरिट्स जो है वो clearly अगर हम भारत के commentators देखें और भी लोग देखें उन्होंने clearly बोना था कि भाई one-sided match है और इंडिया यह match बहुत अराम से जीतेगा अरबजन सिंग हो, सौरफ गंगुली हो, गौतम गंबीर हो इन्होंने तो कहा था कि भाई यह मुकाबला कराने की भी जरुवत नीए सीधा ट्रोफी बारत को देदे और फिर हुआ match शुरूओ पाकिस्तान वो तरह बल्ले बादी करने पहली बार बैटिंग करने पाकिस्तान आया और इंडिया बोलिंग कर रहा था हुआ कुछ यह हो बड़ी इंट्रिस्टिंग मुविट से यादगार लमे हैं, अब अमीद तो यही कर रहे थे कि पाकिस्तान का जो स्टार्ट है वो अच्छा नहीं रहेगा बड़ी और रिकेट गेरी की और मोमें बी कुछ उरुवात में ऐसी हो यह फकर जम्वान के बले सिफ बॉल लगा, कीपर के बास गया, अपील होई और बायर ने उँग्ली उठा थी लेकिन, लेकिन the main thing that happened line cross और यह line जो है ना यह cross I think India को हमेशा याद रहेगा पुम्रा को हमेशा याद रहेगा कि यह line कभी cross नहीं करनी है आयम आपको दिखाते हैं यह special moment आउटसाइड है it's clearly over the line clearly over the line और यह line जो cross करना है न को जिन्दगी पर याद रहेगा क्योंके इसके नतीजे में हुआ यह कि पार्टनर्शिप पाकिस्तान की जो पहली पार्टनर्शिप है वो 128 run अजर अली और फखर जमान ने पार्टनर्शिप किया जिसमें अजर अली ने जो है वो 59 run रंस किये और फखर जमान वाड़ स्टेज वाड़ ऑपोसिशन चैंपियन्स ट्रोफी का फाइनल और अपनी लाइफ की पहली सेंचरी ODI की पहली सेंचरी स्कोर की इंडिया के खिराफ चैंपियन्स ट्रोफी के फाइनल में इस से बड़ा मोमेंट मुझे बताएं क्या हो सकता था और इसके मतलब यह था कि पाकिस्तान को जो बैटिंग जिसको कहते है न पाकिस्तान के थोड़ा क्रीट पॉइंट है वहाँ पर अच्छी शुरुआत मिल गई फिर बाबर आजम भी आए और उन्हें भी एक अच्छा नौक खेला लेकिन हाइलाइट पॉइंट उसके बाद किया था हाइलाइट पॉइंट था मौहमद अभीज की अग्रेसिव पावर हिटिंग वाट बाटिंग फ्रॉम दे वर्ट रूब मौहमद अभीज उतरे हैं और उनने दिखाया है मैं अटाक करने आया हूं मैं सीनियर प्लेयर हूं और एक्सपीरियंस का बने बल बदल नहीं है इस बज़ा से पाकिस्तान ने जो है वो 338 रंस का पार्ड खड़ा कर दिया लेकिन तब भी जो है क्योंकि इंडिया बड़ा ओर पांपरिण चल रहा था और लोग भी उनके पुराने बैए बैए और समने थे वो प्लेयर जो है वो प्लेयर नहीं है और बॉट कर दिया और वही पर भारत को जो है पहला जटका लगा और उनको मैसूस हुआ कि यह मैच जो है आपी पिर हाथ से निकल सकता है लेकिन क्योंके विरादखोली खड़े वे थे तो उनका कि यार विरात कोली खड़े यह मैच अभी भी हम जीदेंगे आगे दोनी यह लंबी लाइन अप है 338 क्या है हम चेस कर लें कि जैसे हम पाकिसान को अराते हैं हम भी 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 हरातेंगे वह यह कि विरात कोली कहा एंज जरूर लगा लेकि कैच प्रोप हो गया सारे पाकिस्तारियों ते दिल थड़क उठे और इंडिया को लगा बस हमारे सुपर स्टार को मौका देती है तो अब यह मैच यह एंड तक लेकर जाए लेकिन हुआ कुछ यह हूँ क्या हुआ यह देखें स्पेशल यह इस इंडियर और पाकिस्तान को पाकिस्तान के कुछ इसको सकते हैं इस से इसको डिसको करने के लिए गडिया हुँ अगये फिर तो ऐसा लगा कि अब जो है इन्डिया वो नीचे जाए जा रहा था और कोई उमीद खास दिखा भी नहीं रहे थे लेकिन फिर भी कुछ ऐसे highlighting moments थे जहां पर एक youngster एक नए बच्चे आए हैं और वो जिस confidence से इतने बड़े stage पे इतने बड़े opposition के सामने जो confidence दिखाते हैं जी हा मैं शादाब खान के बारे में बात कर रहा हूँ जिस तरीके से उनोंने LVW पहले हुआ, एक Pire ने मना किया कि आउट नहीं है और जिस तरीके से उनोंने सर्फरास को बोला है कि नहीं पहले पैट में लगा था, उनों ने दिखा दिया कि वो फ्यूचर के सूपरस्टार हैं and this was another special moment कुछ आप उन्ट शोड़ा हुआ मैं जब बापस देख रहा हूँ, मुझे फील हो रहा है कि उसक जब लाइफ देखते में भी जो मोमेंट्स थे, वही मोमेंट इसको मैं सुस्स कर रहा हूँ और फिर हमने देखा मिडल ओडर भारत का पूरी तरीगी से फेल हो गया, महेंदर सिंग धोनी हो, जादव हो, जदेजा हो जी हार्दिक पांडिया ने ज़रूर थोड़ी कोशिश की, हार्दिक पांडिया जो है वो आया और उन्हों इग्रेसिव शॉट्स भी केले लेकिन सैडली वो रनाउट हो गए और वो रनाउट का जो इंजाम है, वो अपने ही जो बैट्समेन है, दूसरे उनके साथ उन पे लगा दिया और कहा के गहरों में कहा दम था, हमें तो लूटा अपनोंने, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूँ, अगर आप यह उमीद कर रहे थे कि ये मैच हर्दिक पार्डिय जितवा देते हैं, जो मैंने सोना के इंडिन फैंस भी कह रहे थे, कि हार्दिक खड़ा रह जाता था हमें मैच जीन जाते हैं, जी वो शायद हो सकता है कि थोड़ा respectable तरीके से आप लोग गेम हार जाते, क्योंकि जिस तरीके से इंड चैंपिंस ट्रोफी का फाइनल हराया, विच इस, क्या बोलुमें मोमें मोमें के बारे में, जिस लुक इत इस पिच्चर्स, यह जो है, यह जीता जाकता सिबूत हैं, कि वो किस तरीके से हम लोग ने हराया है, सजदे किये, क्राउट को जाके थैंक्यू किया, इस मोमेंट् खुद भी वर्ड्स नहीं है, बस आपके ट्रोफी उठाते हैं मोमें मोमेंट्स देखें, फाइनली पाकिस्तान 2017 के चैंपिंस ट्रोफी का विनर बना, चैंपिंस बना, 158 पे भारत गौर आउट किया, और 180 रन से यह मैच भी जीता, और यह ट्रोफी भी उठाई, हम उस ट तरीके से आके उन्होंने भारत को one-sided हराया, जी बात सही की थी जो इंडिया के fans हैं, commentators हैं, जो उनके पराने players हैं, कि मैच एक तरफ़ाई होगा, लेकिं वो भारत की फेवर में नहीं, पाकिस्तान की फेवर में होगा, वाओ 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 And now I want to know from you guys, कि आपनों के लिए सबसे special moment कौन सा था, हमने आपको ये moments दिखाएं, कुछ animated versions में भी दिखाएं, जो personally मुझे बड़े पसंद हैं, वो तीन moments जो मैंने animated में दिखाएं, एक वो फखर जमान की wicket जिस पे भूब रहा के नूग वाओ वी, दूसरा जो शादाब ख हैं, वो हमें comments पे ज़रूर बताएं, and कुछ lucky winners हैं, उनको chance मिलेगा, special customized B-sports से कुछ जीतने का, so comments में ज़रूर बताएं, और feedback ज़रूर देते रहा करें, अभी भी MMA जबाद थोड़ी सी लख रहा रही है, when I'm talking about this match, you know, so many memories, so many special moments, I think, मुझे हमेशा याद रहेंगे, आपक अलापस!